कि हलो सुगाइज वालकम अगें अल फ्यू माइम इस एंगी त्यागी किस्वेंट्स काल हमें जहां पर भी उस प्रणावन को छोड़ा था मेरे प्यारे बच्चों वहीं से मैं लागातार कॉंटिव्यू करने बाएं आज एक्षिर जो कंसेप्ट हो बड़ा इंट्रेस्टिं वाला हूं बड़ डिफरेंट कंसेप्ट डिफरेंट है चीजों को समझना है और बस हमें अपना काम कर देना है मेरे प्यारे बच्चों तो आएए देखते हैं कल मैंने आप लोग चीज पढ़ा है कि मुझे याद है कल बच्चों मैंने टेबल बात की थी आप लोग से उस जो इंपोर्टेंट है थोड़ा सा जो इंपोर्टेंट है मैं दो बेट लूगा उनको समझे पहले कि उस टेबल से ही पूरी कोश्चन आज होने है और जिन लोगों ने अगर परनावं की बेसिक क्लास सेकिन नहीं देखी है तो प्लीज उसे देख लें क्योंकि उसके गिरा नहीं फिदा तो मेरे बच्चों कम और लोगों मैंने लिखाए भी है बचल सी परनाव में निसकिया था मैंने वहां पर डिसकस किया था और मेरे याद मैंने कहा था पजसिव अड्जेक्टिव जो यूज होते हैं वो मेरे पहरे बच्छों नाउन से पहले यूज होते हैं आप लोग को याद होगा ने कहा था इस पढ़नाउन्स होता है और मेरे पढ़नाम है तो विदाउट क्या यूज हो गया था हम जलती से एक बार देख लेके बहुत इंपोरेंट कंसेप्ट है मैंने कहा था मुश्य याद है कि हैस पजसिव अड्जेक्टिव भी है और हीस पजसिव पढ़नाउन भी है मेरे और मेरे पेरे बच्चों वहां पर मैंने बताया था मुझे याद है दियर इस कोई भी पजस्य पढ़नाउस नहीं होता यहां पर भी मैं उसी बात को रिपीट कर रहा हूं कि तेधार को यहां है और वहां पर लिख़ा है यह आउर मेरी कुछ बात सबंधें आ रहे हैं यहां पर मैं लिखा यहाँ पूस्तर फैर वन्स के साथ और यहां पर मेरे प्यारे बच्छो में लिकनाँ वन्स और एक पड़ोंटा वहाँ पर अगर आप जिहां से दिखें और यू आर और और मेरे पहरे बच्चों यहां पर में लिखना हूँ आप देखिए जित मैंने सारे प्रजसिव पढ़नाओं टेबल में सारे निस्पस के हुआ है जो क्लास 2 है प्रणाओं का जो बेसी क्लास 2 है उसमें पूरा टेबल मैंने बताया तरह में वह कुछ भी प्लेस्मेंट होता है वह नाउन से पहले कभी नहीं आ सकता है यह मैंने कल भी आपको बताया था एक्चुली मुझा इनके बारे बदाना आ गया है देखिए यहां पर लिख्या है इस को पजस्थिव परणाओं और हिस को बच्चे I am saying that पजस्थिव परणाओं लेकिन हर प अपने नाउन लगाया तो उसका कोई मंता भी नहीं होगा विकोज परणाओं को उन्वेस्थ विदाउट नाउस तो लेड़ सी चीजों को समझते हैं और सब्सक्राइब मेरे पास एक संटैस है मैंने कहा देखिए इसको आप यहां पर समझें पजस्थिव परणाओं में मैं आप यह थो पास एक है पक्या मैं सुनमा ऍानना जीज आप यहां चीज? ना ऋ हैं और सक्या दिसा आ्पा लान番 का यहां पी स resilient आठाई हैं और सा मया संटैस your pen that is your pen and this is sorry this is your pen and that is his copy let us see you have your oblique yours the next sentence is she has her oblique hers book next sentence we have our oblique ours house I am telling you difference between possessive objective and possessive pronouns first in this case this is my bag and that is his bag I said that the noun means we don't repeat a noun in a sentence we cannot do any sentence in any sentence that is wrong if it is a noun that is a noun it is not a noun this is my bag and back which is noun is not a noun I said that noun is the definition which we can see and feel and back to you can see and not see and if you can see back noun and back here I have written and back here I have repeat and back here I have repeat that is absolutely wrong because noun is a sentence we use only now the repetition is valid not because I have written here and back here I have repeat so why is it valid to be बिल्कुल भी अब देखिये जरा हम लग कहें लिए this is my bag and that is his sentence यहां पर आइठ है और बता दो बच्छे इस का मतलब ही जहां से सुनिये his का मतलब ही his bag है लेकिन आप his bag sentence में लिट नहीं पाएंगे है क्यों नहीं पाएंगे because bag noun है और noun का repetition valid नहीं है मैंने कहा सुए this is your marker and that is and that is my marker मेरे प्यारे बच्छों देखिये marker noun है मैं नहीं बोल पाऊंगा this is your marker and that is my marker marker का repetition बिल्कु भी बने नहीं है तो right sentence देखिये मैं क्या बोल रहा हूं this is your marker and that is mine that is mine और mine का मतलब ही sentence में है my marker because we can't write noun in a sentence again हम किसी भी sentence में noun दोबारा नहीं लिख सकते हैं और उस noun के reference से बचने के लिए लेकर ही हम पज़श्चिक पढ़नावन लेकर आ हैं देखिये मैंने डिखा इस इस जोर मार्कर अब योर मतलब भई marker तुम्हारा है and that is mine mine मातलब मेरा marker माइन का मतलब ही माइन मार्कर है लेकिन sentence माइन मार्कर नहीं लिख सकते हैं हम क्या बोलते हैं this is mine This is your marker and that is mine और mine मतलब मेरा marker माई नहीं अधिकार बता रहा है और अधिकार जो बता रहा है लेकिन हम marker नहीं लिख सकते इस marker के Reprition से बचने के लिए हम लोग जो यूज कर रहे हैं माईज यूज कर रहे हैं और यह क्या है? यह pronounce है जो noun का replacement होते हैं और इनके बाद गलती से भी नाव नहीं आ सकता, लेकिन इनके बाद नाव यूज करना पड़ेगा. मतलब 85 पड़ाओं, सेंटेस बगए यूज कर रहे हैं, तो क्यों यूज कर रहे हैं, वो इसलिए यूज कर रहे हैं, ताकि नावन हमें दोबारा टीखनर ना पड़ेगा. क्या मेरी बाद समझ पाए है और नहीं समझ पाए है? देखिये, next sentence बने क्या कहा है? This is your pen and, and that is his copy. मुशे बताए है, यहां पर pen नावन हैं, और copy भी नावन हैं, लेकिन क्या एक बार बताए है, मुशे pen और copy दोनों different नावन से क्या नावन का रिपरेशन हो रहे है? अब इस sentence वाप नहीं हो सकते, this is your pen and, that is his. अगर आपने his बोला, तो फिर वो pen को ही repeat करेगा, लेकिन हमने क्या कहा, यह तुम्हारा pen है, और copy जो है, वो मेरी है, अब pen एक अलग चीज है, pen क्या है, एक अलग चीज है, और copy that is a different noun, तो आपको use करना पढ़ेगा, this is your pen and that is his copy, अगर use नहीं क्या तो that is around, क्या में चेस ब नहीं से नहीं से बने पास, you have your oblique your span, अब देखिए, pen है, और pen से पहले, pen से पहले, क्या पज़स्वी पढ़ना ना सकते हैं, बिलकुल नहीं क्योंकि इनके बाद तो noun आ नहीं ही, तो क्या लूश करेंगे this, I have, sorry, you have your pen, और यह पज़स्व अज़स्व अज़स्व अज़ अब नहीं है, we have, what are our, our, ours का कुई मतलब भी नहीं है, क्योंकि house noun है, और noun पर जो विकार बताता है, वो क्या होता है, वो पज़स्व अज़स्व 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 होता है, क्या मेरी बात क्लिर है, अफिर मैंने कहा, this is, this is your house and that is their house, अगर आपने बोला, that is their house, इसका कोई मतलब रहीं है, क्या कहा है, this is your house, वो तुम्हारा घर है, जो उनका घर है, उनका अज़स्व. त इस their house, that is their house, अगर आपने बोला, that is their house, क्योंकि house noun है, that is a wrong, और ये भी यों है, देख़ी क्या मॉन दोर ह हाउस का नाउन है और नाउन ऐन रुट हैं क्या बोलोंगे यह this is your house and that is dears, क्या बोलेंगे, dears, dears house भी नहीं बोलेंगे, और dear house भी नहीं बोलेंगे, क्योंकि house पहले से sentence में है, और noun का repetition बालेट नहीं है, अक्सर हम लोग कहते है, this is mine, this is yours, this is hers, क्योंकि वहाँ पहले से noun में दिखा रहता है, अब पता है किसकी बात कर रहाएं, तो होगा, वो दिख रहा है नहीं, तो हम लोग यह नहीं बोलते, that is ours fan, that is ours mobile, क्योंकि mobile हम लोग देख रहे, तो हम कहते है, that is ours, वह हमारा है, क्या बात clear हुई है, अब जो next point बताने वाला हूँ, बड़ा important है, इस वेंस, अब next मैंने कहा था, अब आपको different मिलने वाला है, वो different मैं अच्छे से समझना है, और अपने mind में साथ करना है, अच्छे से क्यों समझना है, मेरे पैरे बच्चों, वहीं से SSC में question आ रहा है, अब देखे, मैं जो sentence बोलूँगा, आप कुछ और समयने वाले है, मैं कुछ और बोलने वाला हूँ, और आप definitely, मैं जो बोलूँगा, क्यों समझने वाले है, क्यों समझने वाले हैं लड़सी, देखे हैं तरह, देखे श्ट्रेंट्स, मेरे पासीsentence, सिंबल सा संंंंस पा कहना हूँ, sentence is that, your, object, yours, और योइस, क्या मेरे बेच्चों, your, object, yours is a, नाइस पैट देखें से मैस के बोड़ें यूर और यूर्ष इस आ नाइस पैट नहीं कहा यूर्ष इस आ नाइस पैट अब कोशिन यह है कि यूर लगाएंगे यह यूर्ष लगाएंगे नेक्स अन्यस अबरे पास यूर्ष अब यही चीजे हैं बच्छे जो आप लोग को समझना है और कोशिन को सोट आउट कर देना है देखें क्या बोटना हूँ यूर्ष ओगलिक यूर्ष पैन इस नाइस जो शुर्ष आप पैन इस नाइस पैन प्याले बच्छों देखें पहरा सिंद्स यहां योवर्ष बिकुल है रहेगा क्योंकि देखें यूर्ष और इट्स दियार हर विस्सी पजस्षिव अच्छेटिव इनके बाद क्या यार्चेना है लेकिंगे यहाँ परनाउन है क्या अगर आपने बोला यह इसे नाइस नाइस नहीं तो उसका कोई मतलब नहीं है राइं सब्जिक्ट या उबजट में बदायए था नाउन होता है यह परनाउन होता है यह नाउन की एक्विलेंट होता है यूर्स इस नाइस पैन और यहां पर इखल प्होँमारा अच्छा पैन है तुम्हारे ऑच्छा पैन है यूरस तुम्हारा 태 यूरस इसा नाइस पैन, तुम्हारा एक अच्छा पैन है, लेकिन यवर मम बोल देचेगा dep expansrin diamond और noun से पहले possessive adjective आता है बोनों yes और no और कही ना कहीं देखिए दोनों का meaning same है yours is a nice pen या फिर your pen is nice देखिए दोनों में pen ही अच्छा है ना लेकिन your possessive adjective है और उसके बाद noun आता है आप नहीं वोसे पहले yours pen क्योंकि यह पजस्य पढ़ना हो ने उसके बाद noun कभी नहीं आता है और मैंने रहाए नाइस पैन तुम्हें अच्छा पैन रखते हो मेरे प्यारे बच्चों कहीं ने कहीं तीनों का मतलब रिखिए आप खूब कहिए रहे हैं और योर्जी पैन यहां जग अने प्रहरा है क्या क्या रहूं यह वापन लेक्ट मेह समय लां आी लिए अंचे यौर्डम आंके पूड़िन योर्जे लगा है यह जेंग यह बहुका पैन है और यहां यह पर हैं यह जोंग आ यहां scary क्या झान आना देंखे बारी हां, important sentence है, his is a beautiful wife, और मेरी रोल पारी है, his wife is beautiful, और एक sentence और है मेरे पास है, बारी रोल हो, he, sorry, he has a beautiful wife, ज़र आप चीजों को समझे यहाँ पर हिस के बार नाउन है क्या आप कोई सब्सक्राइब लगना चीए कि हिस इसे ब्रुटिफ लाइशर कभी पढ़ा गी है लेकिन देखिए हिस पजस्थिव अज्चेक्टिव है और हिस पजस्थिव पढ़नाउन भी है और मैंने लास वडियो बताया था अगर हिस के बार नाउन नहीं है तो क्या होगा पजस्थिव पढ़नाउन होगा और हिस के बार अगर नाउन है भी नाउन के साथ ही जा रहा है तो पजस्थिव अज्चेक्टिव होगा अब मुझे एक बात बताईए मैंने कहा his is a beautiful wife इसका मतलब जान तो क्या है उसकी एक सुन्दर wife है लेकिन his को यहना पर बोलेंगे possessive pronoun पी-पी-बोर नाउन है possessive pronoun त्यूकि his के बाद noun नहीं है और मैंने कहा था कि his भी without noun यूज होता है याद करिए मरी बात को I told you yesterday कि his भी without noun यूज होता है और जब वो his without noun यूज होगा तो वो possessive pronoun होगा और his के बाद noun होगा तो वो possessive adjective होगा बोलो हाई ना His is a beautiful wife आपको बोलने में थोड़ा सा ग्रडबर लग रहा है पर मेरे पहरे बच्चों एक दो right sentence है उसकी एक सुन्दर wife है और यहाँ पर देखिए his के बाद wife आ रहा है और wife क्या है नाउन है तो यहाँ पर his को बोलूँगा भाई possessive adjective देखिए His के बाद noun है तो possessive adjective है His के बाद noun नहीं है तो possessive pronoun है और इसका मदब देखिए क्या क्या है उसकी wife सुन्दर है यहां पर इसका मतलब किया है उसकी सुंदर वाईफ है यहां कर भी वाईफ एक है लेकिन वह जैसे अगर आप बोले विच्चु दियर्स अब देखिए मने कहां पड़िए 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 और हम बोले भी दियर्स इजा नाइस हाउस यह संटेंस इंदम राइट है और कही नहीं संटेंस का मतलब यह है देखिए मैं कहां लिख रहा हूं दियर्स हाउस इस नाइस अधियर्स मतलब उनका और देखिए दियर्स के बात मुझे बताए दियर्स के बात क्या नावन आएगा यह sait is a nice house, उनका एक अच्छा घर है, और their house is nice, उनका घर अच्छा है, their possessive adjective है, उसके बाद noun आएगा, their possessive पढ़ना हुआए, इसके बाद noun नहीं आएगा, मेरी बात को दुआरे सुनिये ध्यान से, इनको आग किसी भी sentence का subject, object खूब बना सकते हैं, लेकि इनके बाद noun नहीं होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, अगर इनके बाद noun हुआ, तो बच्चे बहुत करबड़ हो जाएगा, क्या मेरी बात clear है, without noun यूज़ करिए, subject बार ये object यूज़ करिए, बस noun नहीं होना चाहिए, पजसिव adjective में, पजसिव पढणाव में difference clear हुआ होगा, मैंने का this is my pan, this is my pan, and that is your pan, that is a wrong, क्योंकि pan noun है और noun का repetition valid, नहीं है, this is my pan, and that is yours, क्या मेरी बात clear है, क्योंकि यूज़ सी निखेंगे, and use that is a positive pronoun, और यूज़ के बात noun नहीं है, क्या मेरी बात clear है, या नहीं कर रहा है, दो मिटों लूँगा मेरी बेच्छे, दो मिट में दो एक्ज़म पर और समझेंगे, ताकि आज के बाद आपको कभी problem नहीं हो, मैंने का ours, क्या ours, जिसे आप ours बोलते हैं, ours is a nice country, अब दिखें, ours के बाद क्या मैंने नहीं हो यूज़ किया है, ours is a nice country, लेकिन ये नहीं हो सकते थे, our is a nice country, क्योंकि our possessive adjective इसके बाद noun जीए, क्या जीए नहीं हो, या तो ये बोले, ours is a nice country, या फिर बोले, our country is nice, अब दिखो आर के बाद noun ला रहा है, हो क्या है, कंट्री है, ये संदो, एक छोटा सा trick समस्ते हैं, और फिर मैं चीजों को hand करने जा रहा हूँ, मेरी पैरे बच्चों, अगर मेरी बास समन में आती है, तो please, comment जरू करके बताया करें, कि चीजें लिखा करें, yes, चीजें मन में बैट रहे हैं, तो please, video करें, comment किया करें, और लिखा करें, सब कुछ हो रहा है, सब कुछ हो पर चल रहा है, देखो जब तक आप नहीं लिखे है, हर, wife, sorry, her wife तो मोली है, her husband, क्योंकि अब लेकिन, आप कुछ भी बोल सकते हैं, क्योंकि आपका जुक्या है, इंडिया के अंदर भी आप जानते हैं, mail mail से साधी कर सकता है, तो पता हैं, कौन wife और को रहा है, her wife है, or her husband, we don't know, अब तो बोल सकते हैं, लेकिन गाहावर में इस नहीं करना, ठीक है, वो अच्छा नहीं माना जाता, तो देखे मैं क्या बोलना है, मेरे बच्चो, her husband, क्या, her husband, क्या, आप तो आज कर तो बोल सकते हैं, her wife, अब मैं वाइप कोन है, wife है, husband है, क्योंकि हड ने हर से साधी की हुई है, her husband is smart, देखे मैं क्या बोला है, और smart husband, मेरे प्यारे बच्चो, अगर्स संद में आ जाएगा तो प्लीज लिखे है, हाँ, next sentence, see, has, a smart husband, see, has a smart husband, next sentence है, मेरे पास, देरा ध्यान से सुनिए, hers, husband, क्या, hers, husband, respond, अब आपको ही बताना है, मेरे प्यारे बच्चो, कि में कौन से sentence right है, कौन से होगे है, husband है नाम, और नाम से पहले जो आता है, वो progressive objective आता है, हम सामते हैं, PA, और हर progressive objective है, और हर स्पजश्श्व पढ़न है, yes or no, her husband is smart, उसका लिए husband अब इसमार्ट है, और डाउट है नहीं, क्योंकि हर progressive objective, objective के बाद आता है, her possessive pronoun है, क्या है, possessive pronoun है, क्या इसके बाद noun है, क्या husband लिख पाएंगे यहां पर, अगर आप यहां पर husband अगा है, that is wrong, hers is a smart husband, is equal to her husband smart, उसका जो husband अब इसमार्ट है, और मतलब क्या है, उसका, hers मतलब उसका एक smart husband है, तो देखे, hers के बाद husband नहीं आ रहा है, husband इसके बाद आ रहा है, smart के बाद आ रहा है, hers is a smart husband, आप बुले, hers is a smart husband, both are right and both are same है, या फिर आप बुले, say has a smart husband, तीनों का कहीं न कहीं, एक ही मतलब है या रही है, मुझे बताएंगे, लेकिन मैंने कहा, hers is a smart husband, नाउन है, और नाउन से पहले, क्या कभी परज़स्य पढ़नाओ ना सकता है, कभी भी नहीं, यहां पर hers नहीं आएगा, right आप लोग 7 कहेंगे, क्या होगा, hers is a smart, मेरे पहले बच्चों, yours, theirs, ours, mine, अगर आप ने कहा, mine is a pen, mine is a pen, और mine जो पज़स्य पढ़नाओ है, that is right, लेकिन आप यह नहीं बहुत सकते थे, mine is a pen, mine मतलब मेरा, मेरा जो पैन है, वो एक बलेक है, मतलब मेरा जो पैन है, वो एक बलेक है, तो क्या बनूंगा, mine is a nice pen, लेकिन mine के बाद अगर pen लगा है, माईं के बाद क्या लगा रहा है इस लगा रहा है या तो आप बोले माई इस नाइस नाइस क्या मेरी बात क्लियर हूई है I hope so सब लोग को मेरी बाते क्लियर होगी Dears, Yours, उसब को पजस्टी पर नाउन है सब्जेक्ट बनाए, उब्जेक्ट बनाए लेकिन के बाद नाउन नहीं होना चाहिए और पजस्टी और अजेक्ट बी तो नाउन डेफिट लेगा और पजस्टी पर नाउन हम क्यों यूज़ करते हैं ताकि आगे नाउन डेफिट लेशन ना हो ओके मेरी पेरे मिच्चों, थैंक यू, थैंक यू अरे मच्च, थैंक यू टो आउन